हेलो फ्रेंड, व्रत में खाना हो या आप वेट लॉस स्टार्ट किए हों, वेट लॉस कर रहे हों, हर तरह से ये कुट्टू हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद है। इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा पाया जाता है जो कि वे वेट लॉस करने में आपकी मदद करता है। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं।
हेलो सो फ्रेंड, बहुत आसान है इसकी रेसिपी बनाना। इसे कई तरह से रेसिपी बनाई जाती है, लेकिन आज मैं जो ना जो बनाऊँगी वो बिल्कुल लो मतलब कि एक चम्मच तेल से बनाऊँगी और बहुत जल्दी ये बन करके नाश्ता हमारा व्रत का नाश्ता बन करके रेडी हो जाएगा। तो
सो फ्रेंड, आज हम kuttu की खिचड़ी बनाएंगे। साबूदाने की खिचड़ी तो आपने बहुत बार खाई होगी, इस बार कुट्टू की खिचड़ी बना करके खाइए। तो कुट्टू को हम पहले ही आधे घंटे के लिए धुल धुल करके छोड़ दिए थे, उससे बहुत अच्छी तरह से फूल जाता है। फिर पतीला लिए हैं और पतीले में दो चम्मच घी डाले हैं। आप चाहे तो एक चम्मच घी डालिएगा या फिर जो भी आपका वेजिटेबल ऑयल होगा उसे एक चम्मच ले लीजिएगा। मैं फास्ट के लिए बना रही हूँ। तो पतीले में मतलब घी मेरा गर्म हो गया था तो उसमें आलू, एक आलू कट करके डाल दिए हैं और आधा चम्मच जीरा। तो जीरा हम पहले क्यों नहीं डालें, क्योंकि जीरा पहले डाल देते तो काला हो जाता और उस हमारी खिचड़ी का टेस्ट अच्छा नहीं आता। इस वजह से हम जीरा बाद में डाले हैं। और जितना तीखा रखना है उतना आप डालिए हरी मिर्च और आधा चम्मच घिसा हुआ अदरक है और वन थर्ड टेबल स्पून यहाँ पर काली मिर्च लिए हैं। काली मिर्च की क्वांटिटी वेट लॉस कर रहे हैं तो थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा। इस वाली खिचड़ी में काली मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और पाँच मिनट तक हम आलू और ये मसाले डाल करके भून लिए थे। उसके बाद हम कुट्टू डाल दे रहे हैं। कुट्टू को भी डाल करके पाँच मिनट के लिए आपको इसे भून लेना है। उसके बाद एक कटोरी आप अगर कुट्टू लिए हैं तो इसमें आपका कम से कम पाँच कटोरी पानी जाएगा। तो जिसमें चार कटोरी हम अभी डाल रहे हैं, एक कटोरी मैंने बाद में डाला था। तो इस एक कटोरी कुट्टू से कम से कम पाँच से छः लोग भरपेट नाश्ता कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम पाँच मिनट भून लिए थे, फिर उसी कटोरी से चार कटोरी भर करके पानी डाल रहे हैं। और पानी डालने के बाद आप टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिएगा। और फ्रेंड ढक करके दस मिनट के लिए इसे हमें छोड़ देना है। तो ये जो खिचड़ी है ये बहुत मतलब कि टेस्टी लगती है खाने में। और वेट लॉस कर रहे होंगे तो आप इसे सुबह खा लेंगे तो आपको दोपहर तक बिल्कुल भी भूख नहीं लगने वाली है। और आप वेट लॉस भी कर रहे होंगे तो आज की मेरी कंप्लीट थाली को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। ये आपकी कंप्लीट लंच थाली भी बन जाएगी, क्योंकि ये सारी आप लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। मैंने पूरा फुल लंच थाली जो होती है वो इस खिचड़ी के साथ परोसी है। तो ये जो है कि हम व्रत के लिए बना रहे हैं ये रेसिपी। तो यहाँ पर हम बेल लिए हैं, बेल का शरबत बनाएंगे क्योंकि व्रत रहें और कोई ड्रिंक ना पिएं तो फिर हमारा जो बॉडी है वो डी मतलब डिहाइड्रेट हो जाता है। इसलिए कोई ड्रिंक व्रत में ज़रूर से ज़रूर आप पीजिएगा।
तो सारे गूदे को हम निकाल लिए हैं और यहाँ पर हम पानी डाल रहे हैं मटके का। और फ्रेंड, अगर आपने अभी तक मटका नहीं ख़रीदा है, अपने घर में नहीं लेकर के आए हैं तो ले आइए। मटके का पानी पीने से ना गले का जो तरास है वो बुझ जाता है। और जब वहीं हम फ्रिज का कितना भी ठंडा पानी पी ले, हमारे गले का तरास नहीं बुझता। और मटके का पानी पीते ही गला तर हो जाता है और पूरी छाती भी तर हो जाती है। तो फिर यहाँ दस मिनट हो गए थे फ्रेंड। तो दस मिनट में खिचड़ी हमारी देखिए बिल्कुल लगभग मतलब पकने वाली है। तो यहाँ पर हम डाले हैं टमाटर। टमाटर को दो टमाटर लिए हैं और टमाटर को हम पहले नहीं डाले हैं क्योंकि अब टमाटर पहले डाल देते तो एकदम से गल जाती, इसलिए हम बाद में डाले हैं। तो यहाँ पर आप अगर व्रत के लिए नहीं बना बना रहे हैं तो आप चाहे तो थोड़े गरम मसाले भी डाल सकते हैं, लेकिन व्रत के लिए बना रहे हैं तो हम कोई मसाले इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। ऐसे ही ये खिचड़ी एक बार बना करके खाइए, बहुत टेस्टी लगेगी। और ये जो 10 मिनट हो गया था, हमारा जो बेल का गूदा भिगो करके रखे थे तो 10 मिनट के बाद इतना अच्छे से फूल जाता है ना कि आपको हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है। पोटैटो मैशर ले लीजिएगा और इस तरह से मैश कर लीजिएगा। तो फ्रेंड ये देखिए कितने अच्छे से मेरा मैश हो गया है। उसके बाद एक मतलब छन्नी लीजिएगा और नीचे एक पतीला रखिएगा, छान लीजिएगा। तो यहाँ पर छान, छानेंगे, लेकिन एक बात का आपको ख़ास ख्याल रखना होगा कि जब आप छन्नी पे छान रहे हैं ना तो इसे बहुत दबा दबा करके प्रेस कर कर के गुद्दा नहीं निकालिएगा, क्योंकि इसमें इतने छोटे छोटे से मतलब कि बीज होते हैं ना कि आप ज़्यादा दबा करके गुद्दा निकाल देंगे तो ये बीज फूट जाएँगे और फिर आपका जो शरबत है बेल का ये कड़वा लगेगा। तो बहुत लोग कहते हैं कि हमें कड़वा लगता है तो वो इसी वजह से कड़वा लगता है कि वो शरबत बनाते समय इस बात का ध्यान नहीं रखते, बहुत बारीक बीज होते हैं। तो मेरा छन गया था तो यहाँ पर हम जो चीनी डालेंगे फ्रेंड, आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग चीनी डाल दीजिएगा बहुत ज़रा सा। और जो लोग वेट लॉस कर रहे हैं, चीनी नहीं पी मतलब डालना चाहते हैं तो ये बिना चीनी का भी ये शरबत बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि इसका जो बेल है वो बिल्कुल पका हुआ है और मीठा है। तो हम भी बहुत थोड़ा सा चीनी डालें तो शरबत हमारा बन करके रेडी हो गया है और खिचड़ी भी हमारी लगभग बन करके रेडी हो गई है। तो ये देखिए फ्रेंड कितने अच्छे से मेरी खिचड़ी मतलब उबल रही है। और तो हम इसे कुकर में क्यों, यहाँ पहले बता दूँ फ्रेंड कि चार कटोरी पानी पहले डाले थे और मुझे कम लग रहा था पानी तो हम एक कटोरी बाद में भी डाले हैं क्योंकि जो खिचड़ी है ये मुझे पतली पतली सी बनानी थी। तो खिचड़ी बिल्कुल हो गई है तो पाँच मिनट के लिए ढक करके रख दिए हैं। फिर पुदीन, धनिया डाले हैं फ्रेंड, धनिया से थोड़ा बहुत अच्छा टेस्ट आता है खिचड़ी में। तो आज तो मेरे पास थोड़े सा धनिया था तो थोड़ा सा ही डाले हैं। तो चलिए अब हम अपनी जो लंच की थाली है ना उसे एकदम लगा लेते हैं और इंजॉय करते हैं। तो आप खिचड़ी देख रहे होंगे ना, आप नॉर्मल टाइम के लिए बना रहे हैं तो इसमें हल्दी भी डाल सकते हैं, लेकिन हम व्रत के लिए बना रहे हैं। व्रत में हमारे यहाँ Navratri के व्रत में हल्दी नहीं खाई जाती है, मतलब जिस दिन व्रत है उस दिन नहीं खाते हैं, तो इसलिए हल्दी हम नहीं डाले हैं। अब देख लीजिए फ्रेंड कि कितना मतलब कि धनिया ऊपर से भी डाल दिए हैं, कितना डिलीशियस लग रहा है। तो आप वेट लॉस कर रहे होंगे तो एक प्लेट आप इसे खा लीजिए, एकदम मतलब कि चकाचक हो जाएंगे खा करके। सो फ्रेंड, ये है हमारी आज की कंप्लीट थाली, जिसमें कि हमारा kuttu की खिचड़ी है, फ्रूट है, दही है और जूस है बेल का।
हेलो सो फ्रेंड, अगर मेरे वीडियो को आप लोग देखते हैं तो लाइक ज़रूर करिएगा और जो लोग मेरे चैनल पर नहीं होंगे तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करिएगा। और कुट्टू की अगर और भी रेसिपी आप देखना चाहते हैं तो कमेंट करिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड, जिससे कि मेरा हर एक नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए।